इस वीडियो में हम जानेंगे दुनिया के कुछ बहुत ही हॉरर फैक्ट्स के बारे में।
तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
Fact number 1।
दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक इंसान की डेथ हो जाने के बाद उसका जो कान होता है वो सबसे आखिरी में काम करना बंद करता है? यानी कि एक इंसान की डेथ हो जाने के बाद सबसे पहले उसकी दिल की धड़कन रुक जाती है, फिर उसके बॉडी का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो रुक जाता है, और उसके बाद बॉडी के जितने भी फंक्शन हैं, जितने भी प्रोसेसेस हैं, उनके बंद हो जाने के बाद उनका कान काम करना बंद करता है। यानी कि एक इंसान की डेथ हो जाने के बाद भी वो सुन सकता है कि उसके आसपास लोग क्या बात कर रहे हैं और क्या आवाज़ें आ रही हैं, जो कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है।
अबे सुमेर, बहुत जोर से आई है बे, टॉयलेट से आते हैं हम। अरे भाई माफ करना, हम जरा सा मार्केट चले गए थे, आने में लेट हो गया। वीडियो स्टार्ट कर दिए हो क्या? अरे भाई उधर क्या देख रहे हो, इधर बैठे हैं हम।
Fact number 2।
दोस्तों, जब लोगों को ब्रेन स्ट्रोक होता है ना, तो उसमें से कुछ लोगों को बहुत ही अजीब सी बीमारी हो जाती है जिसे प्रोसोपैग्नोसिया कहा जाता है। तो इस बीमारी के बारे में बताने से पहले मैं चाहता हूं कि आप इस इमेज को एक बार देखिए। इसे देख के अजीब लग रहा है ना, क्योंकि इसमें किसी का चेहरा दिखाई नहीं दे रहा है। तो जिसको ये डिजीज होती है वो कुछ ऐसा ही एक्सपीरियंस करता है। मतलब वो अगर अपने आप को मिरर में भी देखता होगा ना, तो भी उसको अपना चेहरा पहचान नहीं आता होगा। ये दुनिया की सबसे horror डिजीजेस में से एक है।
Fact number 3।
दोस्तों, the exorcist नाम की एक मूवी है जिसे आज तक की सबसे डरावनी मूवी भी कहा जाता है। तो हुआ क्या था, जब इस मूवी का ट्रेलर रिलीज हुआ था ना, तो जैसे कि आप मूवी थिएटर में जाते हैं तो उससे पहले आपको दूसरी मूवीज का भी ट्रेलर दिखाया जाता है। तो जब इस मूवी का ट्रेलर दिखाया गया लोगों को, तो लोगों को चक्कर आने लगे, उनका सर दुखने लगा और उन्होंने कंप्लेन किया कि उन्हें कुछ आवाजें भी सुनाई देने लगी थी। और इन्हीं कंप्लेंट्स के चलते इस मूवी के ट्रेलर को ऑफिशियली बैन कर दिया गया था। मतलब कोई एक टेक्निकल या कोई लीगल इशू होता है ना, जिसकी वजह से मूवी के ट्रेलर को बैन किया जाता है, लेकिन इस ट्रेलर को सिर्फ कस्टमर्स की कंप्लेन की वजह से बैन कर दिया गया था।
Fact number 4।
दोस्तों, 2005 में रिलीज हुई movie the Exorcism of Emily Rose एक बहुत ही डरावनी मूवी है। और जब ये मूवी रिलीज हुई थी तो इसकी जो लीड एक्ट्रेस थी यानी कि जेनिफर कारपेंटर, उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बताया था कि जब वो शूटिंग करने के बाद अपने रूम में वापस जाती थी ना, तो वहां पर एक रेडियो रखा रहता था उनके बिस्तर के बगल में, तो वो रेडियो एकदम से ऑन हो जाता था। चलो मान लेते हैं यार, हो सकता है कि वो ऑफ करना भूल गई हो और एकदम से कहीं से फ्रीक्वेंसी कैच करके वो रेडियो बजने लगा हो। लेकिन एक बार वो इंटेंशनली रेडियो को ऑफ करके सोई थी, उसके बावजूद वो रेडियो ऑन हो गया और उसमें ना उस समय एक अलाइव नाम का गाना हुआ करता था, वो बजने लगा। तो जेनिफर कारपेंटर का ये मानना था कि अगर वहाँ कोई आत्मा है तो वो उनसे ये कम्युनिकेट करना चाह रही है कि मैं अभी जिंदा हूँ, I am alive.
Fact number 5.
दोस्तों, दिल्ली के कन्नौट प्लेस के पास अग्रसेन की बावली नाम की एक जगह है। कहा जाता है कि ये दुनिया की सबसे हॉन्टेड जगहों में से एक है। दिन में तो यहाँ बहुत सारे टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं, लेकिन रात में यहाँ का सीन बहुत ही क्रीपी और वियर्ड होता है। आजकल तो ऐसे केसेस देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन पहले की रिपोर्ट के हिसाब से यहाँ पर एक जगह थी जहाँ पर पानी भरा हुआ था और लोग खुद ब खुद उसमें जाके डूब जाते थे। कहा यह जाता था कि उसमें एक हिप्नोटिज्म की क्वालिटी थी, जिस वजह से वहाँ लोग जाते ही डूब जाते थे। लेकिन आज के समय में ऐसी चीज़ें सुनने को नहीं मिलती है क्योंकि यहाँ का पानी पूरी तरह से सूख चुका है। और इस जगह के बारे में सबसे अजीब बात यह है कि इस जगह को किसने बनाया और कब बनाया, इस चीज़ का कोई भी ऑफिशियल रिकॉर्ड नहीं है। आमतौर पे हर मॉन्यूमेंट का एक रिकॉर्ड होता है कि उसे कब बनाया गया और उसे किसने बनाया था। बहुत अजीब बात है ना।
Fact number 6.
दोस्तों, इमेजिन करिए कि आपका दिन बहुत अच्छा जा रहा है और एकदम से आपके शरीर में आग लग जाए और ये आग बाहर से नहीं बल्कि खुद आपके शरीर के अंदर से निकल रही हो। तो दोस्तों, इस फिनोमिना को स्पॉन्टेनियस ह्यूमन कंबशन कहते हैं। अब वैसे तो कोई इस फिनोमिना को एक्सप्लेन नहीं कर पाया प्रूफ्स के साथ कि ये क्यों होता है, लेकिन ब्रिटिश बायोलॉजिस्ट और ऑथर ब्रायन फोर्ड का मानना है कि एक इंसान का शरीर बहुत कम मात्रा में एसीटोन नाम का एक सॉल्वेंट बनाता है। तो उनके हिसाब से अगर हमारा शरीर ज्यादा मात्रा में एसीटोन प्रोड्यूस कर दे तो एक छोटी सी चिंगारी से भी हमारे शरीर के अंदर आग लग सकती है। और सबसे अजीब बात यह है ना कि आपका पैर, आपका जूता या चप्पल जो भी आपने पैरों में पहना है और आपके आसपास का एनवायरनमेंट नहीं जलता है, वो पूरा इंटैक्ट रहता है। सिर्फ आपके घुटने के ऊपर का हिस्सा पूरी तरह से जल जाता है।
Fact number 7.
खुदाई के दौरान आर्कियोलॉजिस्ट को 2000 साल पुरानी प्रिंसेस जिनजुई की बॉडी मिलती है। ये बॉडी 20 सिल्क के कपड़ों और 4 ताबूतों के अंदर रहती है और जिस ताबूत में वो मिली थी उसमें एक अननोन लिक्विड था जिसमें बॉडी तैर रही थी और साइंटिस्ट आज तक नहीं पता लगा पाए कि उस लिक्विड में क्या था। वैसे जब उस ताबूत को खोला गया तब जो लिक्विड था वो ब्राउन कलर में चेंज हो गया। और बात करें बॉडी की तो ये इतनी वेल प्रिजर्व थी कि दोस्तों जैसे किसी की डेथ हो जाती है तो 3 से 12 घंटे के बीच में उनका शरीर अकड़ जाता है, यानी कि उनके जॉइंट्स मूव नहीं करते। लेकिन इस मम्मी के पूरे जॉइंट्स मूव कर रहे थे और यहाँ तक कि इनकी स्किन भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट थी और इसी वजह से इस बॉडी का 2000 साल बाद भी पोस्टमार्टम पॉसिबल रहा। और सबसे अजीब बात यह है कि इसके नसों के अंदर अभी भी खून था और उससे साइंटिस्ट ने पता लगाया कि इसका ब्लड ग्रुप A positive था।
कितनी अजीब बात है ना।
Fact number 8.
2003 Atacama desert में खुदाई के दौरान आर्कियोलॉजिस्ट को एक 8 इंच का ममी मिलता है। शुरुआत में उन्हें लगता है कि ये एक फीटस है जिसकी उसकी मां के पेट में ही मौत हो गई, लेकिन स्टीवन ग्रीर के किए गए एक्सरे और सीटी स्कैनिंग से पता चला कि इस ममी का जो बोन स्ट्रक्चर है वो एक 6 साल की बच्ची के बोन स्ट्रक्चर जितना डेवलप्ड है। तो इसके बाद बहुत सारे लोगों का मानना था कि हो सकता है कि ये लड़की ड्वार्फिज्म यानी कि बौनेपन की शिकार रही हो। और इसके जवाब में स्टीवन ग्रीर ने कहा कि हमें नहीं पता कि ये है क्या, लेकिन ये डिफॉर्म्ड यानी कि विकृत इंसान तो बिल्कुल नहीं है। वैसे आज की बात करें तो एटा नाम की ये मम्मी एक बिजनेसमैन के शोकेस में जिसे उसने 2012 में खरीदा था।
रखी है।
Fact number 9.
दोस्तों अगर आपको पैरानॉर्मल चीजों में इंटरेस्ट है तो आप गौरव तिवारी को तो जानते ही होंगे। गौरव तिवारी एक इंडियन पैरानॉर्मल एक्सपर्ट और रिसर्चर थे और वो दुनिया भर की हजारों हॉन्टेड प्लेसेस में जा चुके थे, जिस वजह से उनके परिवार वालों को लगने लगा था कि गौरव के पीछे कोई आत्मा पड़ी हुई है जो कि उसका पीछा नहीं छोड़ रही है। तो 7 जुलाई 2016 को गौरव की लाश उनके बाथरूम में मिली और वो एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड डेथ से मरे थे और कोई एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था कि आखिर इनकी डेथ हुई कैसे है। तो एलन टाइलर जो कि गौरव के साथ पहले काम भी कर चुके थे, उन्होंने कहा कि गौरव की डेथ हार्ट अटैक से हुई थी, लेकिन गौरव के फादर का कहना था कि गौरव की डेथ हार्ट अटैक से नहीं हुई है, बल्कि गौरव ने कुछ दिन पहले उन्हें बताया था कि कोई स्पिरिट है यानी कि कोई आत्मा है जो उनके पीछे पड़ी है और वो उनका पीछा ही नहीं छोड़ रही है और वो उन्हें हर जगह फॉलो करती है। तो दोस्तों पैरानॉर्मल एक्सपर्ट शशि दुबे ने कहा था कि अगर आप स्पिरिट्स के साथ कुछ ज्यादा इंटरेक्शन करते हैं यानी कि आप आत्मा को कांटेक्ट करते हैं बार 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 बार, तो वो कहीं ना कहीं आपके ऊपर नेगेटिव इफेक्ट्स बरसाता है और बहुत सारी नेगेटिविटी आपके अंदर में आ जाती है। और गौरव तिवारी तो हजारों ऐसी जगहों में जा चुके थे जहां ऐसे सैकड़ों आत्माएं घूमती रहती हैं, क्योंकि पैरानॉर्मल एक्सपर्ट और रिसर्चर का तो काम ही यही होता है, उनकी तो पूरी दुनिया ही भूतों के आसपास मंडराती है। लेकिन जो गौरव तिवारी की डेथ है वो आज तक अनएक्सप्लेन्ड है यानी कि अनसुलझी है।
अरे वाह, लाइट भी आ गई, क्या बात है। ठीक है बे, क्या मैं इस डॉल में रह सकती हूँ? चल ठीक है, रह ले, मजा आ गया आज। बाकी
अब मैं तुम दोनों को मारूंगी।
अबे हमको क्या मारेगी बे? अबे चिल चिल चिल, ये खाओ।
ये क्या है?
अबे हट, अब तू मरेगा गुल्लू।